किसी भी startup में अगर आपको डिसाइड करना हो कि मुझे जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, सैलरी अगर अच्छी मिल रही है, वेल फंडेड है startup, तो ये रिस्क ले सकते हो। सैलरी अगर वेल फंडेड होगा तो आपको सैलरी अच्छी मिलेगी और उसको तीन चार साल हो गए हो मार्केट के अंदर। बाकी टेक्नोलॉजी तो आप बेफिक्र रहो, जब आप जाओगे तो आप मोंगो डीबी से लेके आर डी बी में हर किसी चीज़ पे काम ना कुछ ना कुछ कर ही रहे होगे। उसके बाद एक दो साल काम करके फिर आप चाहे, काम मैंने किया तो मेरा ही क्रेडिट जाए, किसी और का ना जाए, लोग नहीं बोल पाते, मैं भी नहीं बोल पाता था। फिर मैंने धीरे धीरे थोड़ा सा अपना डर निकाला, मैंने कहा ऐसी की तैसी यार, काम किया तो करा है, बिंदास, फेयरलेस। <laughs> जाता तो क्या होगा, निकाल देंगे, कोई बात नहीं, चले जाएंगे कहीं और, बट एक सेल्फ रिस्पेक्ट लेके चलेंगे। सेल्फ रिस्पेक्ट जब तक है एकदम ठोक के काम करो। Big MNC startup कौन सी ज्वाइन करूं? स्वागत है जी आपका एक नई वीडियो के अंदर, और आज मैं बात करने वाला हूं startup companies के बारे में और बड़ी एमएनसीज के बारे में, कुछ प्रोसेस के बारे में बात करेंगे, कैसे प्रोसेसेस वहाँ रहते हैं, startup ज्वाइन करते हो तो क्या बेनिफिट आपको मिल सकते हैं। सो, कुछ पॉइंटर्स बनाए हैं मैंने, फिर चाहे वो ग्रोथ हो, आपकी विजिबिलिटी, आपके काम की visibility, job security, work life balance, skills, पैसा। कहाँ जाऊँ भैया, अभी मेरे पास ऑफर्स भी हैं, startup के ऑफ़र भी हैं, MNC के ऑफ़र भी हैं, कहाँ मुझे जाना चाहिए? थोड़ी कोशिश करूँगा। वैसे तो ये डिसीज़न आपका खुद का है यार। लाइफ में अभी तक जहाँ मैं अभी हूँ, मेरे को एक चीज़ समझ आई है, हम लोगों से बातचीत करते हैं, थोड़ा मन हल्का कर लेते हैं, but at the end decision हमें खुद लेना पड़ता है। स्वागत है जी आपका एक नई वीडियो में, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करना, शेयर करना, और जस्ट फॉर माई मोटिवेशन ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो along with bell icon. And aim रखते हैं इस वीडियो पे थ्री थाउजेंड लाइक्स का, अगर हो जाते हैं तो ऐसे और इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग वीडियोस आते रहेंगे। मैं पूरी कोशिश करता रहता हूँ कि अपने काम के साथ साथ आप लोगों के साथ भी इस तरीके से इंगेज रहूँ, ठीक है। सो, देखो यार, startup और बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी, राइट, हम पहले स्किल्स के बारे में बात करेंगे, क्योंकि इस आईटी के अंदर, ख़ास तौर पे आईटी के अंदर स्किल्स का ही खेल है। जिसके पास स्किल्स हैं, पैसा उसको मिलता रहेगा, फिर जैसे जैसे उसकी एज बढ़ रही है, जो भी है, सारा खेल स्किल्स का ही है। अब मैं कहता हूँ बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी की जब हम बात करते हैं, अमेजन है, फ्लिपकार्ट है, राइट, और टीसीएस है, विप्रो है, कॉग्निजेंट है, ठीक है, ये ऐसी कंपनीज हैं, ये एमएनसीज में आती हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज हैं। तो प्रोसेस वाइज आप चाहे अमेजन में जा रहे हो या फिर टीसीएस में जा रहे हो, प्रोसेस आपको सेम दिखेंगे। हाँ, अब वो प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है, टीसीएस एक सर्विस बेस्ड कंपनी है, मैं उसके बारे में बात नहीं करूँगा, मैं जेनरिक बात करूँगा मल्टीनेशनल कंपनीज के बारे में, ठीक है। तो अब मैं कहता हूँ आपको कि आपको startup में जाना है, ठीक है, और वहाँ पे आपको प्रोडक्ट स्टार्टिंग से स्क्रैच से डेवलप करना है।
ठीक है। और आपको अमेजन जाना है या फिर टीसीएस जाना है या माइक्रोसॉफ्ट जाना है, इनका नाम है मार्केट में, बड़े-बड़े प्लेयर्स हैं यार, है ना, हर कोई जाना चाहता है। अब वहाँ पे आप जाओगे तो सिस्टम डेवलप्ड है और उसी डेवलप सिस्टम में आपको डेवलपमेंट करनी होगी बेस्ड ऑन बिजनेस रिक्वायरमेंट। अब ये बात अपने आप में ही सेल्फ एक्सप्लेन कर रही है कि अगर मैं startup जा रहा हूँ जहाँ मुझे स्टार्टिंग से सिस्टम डेवलप करना है, सिंपल सी बात है, लर्निंग वहाँ ज़्यादा होगी, ठीक है। अब ये चीज़ डिपेंड करती है लक के ऊपर। मैं बहुत ही रियलिस्टिक बात आपको बताऊंगा यहाँ पे, ठीक है। आपके पास जब भी ऐसी सिचुएशन आए, आज के टाइम पे जो स्टार्टअप्स हैं कुछ ऑलरेडी मार्केट में बन चुके हैं, जैसे पेटीएम है, ओला है, ऊबर है, ठीक है, जोमैटो है, ये स्टार्टअप्स बन चुके हैं, इनके सिस्टम्स चल रहे हैं और हम बुकिंग करते हैं डेली, स्विगी हो गया, ये कुछ बने बनाए स्टार्टअप सब बन चुके हैं जो एक प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी की राह में जा रहे हैं, ठीक है। तो ऐसी कंपनी से मौका मिलता है, अच्छा है, क्योंकि अब ये एस्टेब्लिश हो गए, थोड़ा सा यहाँ पे आप जॉब सिक्योरिटी भी एज्यूम कर सकते हो, ठीक है। अब मैं आपको वो बताने वाला हूँ कैसे आप डिसाइड करो। अब मैं स्किल की बात करता हूँ। सबसे पहले हमारा जो पहला पॉइंट है वो स्किल्स के ऊपर है, और स्किल्स की गाइस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है मार्केट के अंदर। फिर चाहे जावा में काम कर रहे हो, पाइथन में काम कर रहे हो, है ना, फ्रंट एंड डेवलपर हो, बैक एंड हो, फुल स्टैक हो, जितना अच्छा आपको एक्सपोजर मिल जाए बात निराली है। अगर आप startup में जाते हो, ठीक है, वहाँ पे जो आपकी प्रोफाइल रहती है वो है वर्सटाइल। आज आप रिएक्ट पे काम कर रहे हो, कल आप एंगुलर पे कर सकते हो, आज जावा पे कर रहे हो तो कल जावा के किसी फ्रेमवर्क पे काम कर सकते हो, ठीक है, वहाँ पे आपकी प्रोफाइल वर्सटाइल रहती है। यहीं अगर मैं बात करूँ बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी की, तो वहाँ पे आप एक टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे होगे, अगर काम दूसरी टेक्नोलॉजी पे आ गया तो ठीक है, वरना उसी में ही आप काम करते रहोगे, डेवलपमेंट सपोर्ट करते रहोगे। क्योंकि अब क्या होता है, जैसे मैं मिक्स बात करूँगा, आप जब सर्विस बेस्ड कंपनी में काम करते हो तो वहाँ पे क्या है, सपोर्ट प्रोजेक्ट भी होते हैं, आप डेवलपमेंट भी करते हो, उन्हें सपोर्ट करना भी ज़रूरी है, उसके लिए वो आपको बारह लाख पंद्रह लाख का पैकेज देते हैं, ठीक है। अब मल्टीनेशनल कंपनी में क्या होता है कि जैसे वो लोग आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि आपके सॉफ्ट स्किल्स भी अच्छे हों, आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटी हो, राइट, आपके कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छे हों, बातचीत में आप अच्छे हों, क्योंकि आगे क्लाइंट से बात करनी है। अब क्योंकि यहाँ पे रोल्स ऐसे बने हुए हैं, डेजिग्नेशंस ऐसी हैं, software engineer, senior software engineer, technical analyst, team lead, इस तरीके से आप आगे बढ़ते हो। आज के टाइम पे स्किल्स, जैसे अगर मैं बात करूँ, क्लाउड सर्विस की बहुत डिमांड है, है ना। ए डब्ल्यू एस अगर आपको आता है, प्रैक्टिशनर का सर्टिफिकेशन हो गया और सोल्यूशन आर्किटेक्ट हो गया। अभी आपको पता है ए डब्ल्यू एस का समिट 2022 आ गया है, इसी मंथ है, और वो फ्री एकदम लाइव कॉन्फ्रेंस है। अब आप एक बार ये देख के आओ, फिर मैं आपको बताता हूँ जॉब सिक्योरिटी, स्किल्स, एवरीथिंग अभी डिस्कस करते हैं। पहले आप ये देख के आओ, बहुत इंटरेस्टिंग है, मैं भी ज्वाइन करूंगा, आप लोगों को भी आना है यहाँ पे, ये देख के आओ।
तो जी A W S summit India आ चुका है हर साल की तरह इस साल भी, और मई में है, ट्वेंटी फिफ्थ और ट्वेंटी सिक्स्थ इसी मंथ में है, और ये कम्प्लीटली फ्री है गाइज। अगर आप IT में हो, आप फ्रेशर हो इवन, क्योंकि आजकल हर कंपनी क्लाउड में माइग्रेट कर रही है, और ए डब्ल्यू एस का बहुत ज़्यादा डिमांड है। सो, जो ये A W S summit India है guys, this is free online conference और जो हमारी क्लाउड कंप्यूटिंग कम्युनिटी है उनके साथ कनेक्ट करना, कोलैबोरेट करना, लर्न अबाउट ए डब्ल्यू एस, क्या नया चल रहा है, क्या नई डेवलपमेंट चल रही है, क्या नई चीज़ें आने वाली है, कैसे आप बिजनेस को और स्मूथ कर सकते हो, वो सारा डिस्कशन यहाँ पे होगा। एंड इतना ही नहीं, इमर्सिव वर्चुअल Experience मिलेगा आपको with educational content like latest क्या चल रहा है, डेवलपमेंट क्या चल रही है, एवरीथिंग क्लाउड टेक्नोलॉजी के अंदर। इवेंट हाईलाइट की बात करें तो दो की नोट हैं और 150 प्लस सेशंस हैं, एक्सपीरियंशियल जोन है, get started with A W S training कैसे आप कर सकते हो और पार्टी पार्टिसिपेट कर सकते हो, A W S deep racer एक लीग चल रही है इनकी। आस्क एन एक्सपर्ट, आप वन टू वन जो भी आपकी क्वेरी आप बात कर सकते हो। बिल्डर जोन है, deep dive into technical stack, कैसे एक ए डब्ल्यू एस एक्सपर्ट एक रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम को सॉल्व करता है फॉर कस्टमर के लिए, है ना। ये कुछ फीचर्स टॉपिक रहेंगे जो डिस्कशन का पार्ट है इन दो दिन के अंदर। A L and M L के ऊपर है, बिग डेटा के ऊपर है, computer anywhere, industry solution, cloud security, right, building on A W S, database, I अपनी I T के अंदर जितने भी चीज़ें हैं सबके ऊपर डिस्कशन है यहाँ पे। और एजेंडा है आपका ट्वेंटी फिफ्थ का सुबह साढ़े नौ बजे से नाइन फोर्टी फाइव, शाम को पाँच बजे तक है। तो इसके हिसाब से आप देख सकते हो और कुछ नहीं करना, बस आपको रजिस्टर करना है और आप जा सकते हो। और इतना ही नहीं, अगर आप चाहो तो इन चीज़ों को देख भी सकते हो, क्या-क्या चीज़ें कवर होने वाली हैं, आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। ए I am L में क्या कवर होगा एंड बिग डेटा के अंदर एवरीथिंग, सब कुछ यहाँ मेंशन है। और अगर आप IT में हो और क्या सोच रहे हो यार, ये ऐसी कॉन्फ्रेंस मेरे हिसाब से अटेंड करनी चाहिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। बाकी मैं मिलता हूँ आपको फिर ट्वेंटी फिफ्थ को और ट्वेंटी सिक्स्थ को, ठीक है। चलो चलते हैं वीडियो पे।
तो देखा जी, आना फिर सारे और मैं भी आऊँगा, फिर करते हैं सेशन अटेंड। फ्री है यार, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा और जहाँ फ्री हो सीखने को मिले तो क्या दिक्कत है, ठीक है। अब देखो, अभी हम बात कर रहे हैं स्किल्स की, तो आपको startup में अगर आप ज्वाइन करते हो तो वर्सेटाइल प्रोफाइल रहती है, आपको अलग-अलग चीज़ों पे काम करने का मौका मिलता है। पैरामीटर्स क्या है, कैसे डिसाइड करें, ये बात करता हूँ मैं। और MNC के अंदर अगर आपके सॉफ्ट स्किल्स बहुत अच्छे हैं, क्योंकि MNC company बनी बनाई है, ठीक है, उसको startup अपना खड़ा नहीं करना है, वो ऑलरेडी बनी हुई है, बहुत सारे इंजीनियर्स, कितने हज़ारों बंदे काम कर रहे हैं, ठीक है। तो कम्युनिकेशन स्किल्स, अगर आपकी लीडरशिप क्वालिटी है, और अब ये एकदम से नहीं आती, कंपनी में कुछ लोग काम कर करके सीखते हैं, बट ठीक है, अगर आप बातचीत करने में अच्छे हो तो आपके लिए प्लस पॉइंट है, ठीक है। अब यहीं अगर आप startup में जा रहे हो तो वहाँ पे सॉफ्ट स्किल वगैरह साइड रखते हैं, ठीक है, और आपका मेन है हार्ड स्किल्स, जैसे कि आप डेवलपमेंट में बहुत अच्छे हो, स्पेसिफिक एंड्रॉयड में अच्छे हो, आप रिएक्ट में अच्छे हो, तो उस, उस हिसाब से आपको काम करना पहले दिन से दूसरे दिन से शुरू कर देना है। वहाँ पे जैसे मल्टीनेशनल कंपनी में क्या होता है, आप जाओगे चार महीने तीन महीने ट्रेनिंग होगी, उसके बाद आपको प्रोजेक्ट मिलेगा, आप काम करोगे। यहाँ ऐसा नहीं है, ठीक है।
हफ्ता ले लो बेशक, ठीक है, अपने आप को अच्छा कर लो किसी चीज़ में, काम करना शुरू करना है फिर। तो यहाँ पे ऐसा रहता है, यहाँ पे कम्युनिकेशन स्किल्स थोड़े बहुत ऊपर नीचे में चलेगा, ठीक है। अब जैसे आप टी सी एस जा रहे हो या फिर आप माइक्रोसॉफ्ट वगैरह जा रहे हो, ठीक है, वहाँ तो ठीक है। अब जैसे प्रोडक्ट बेस में तो यार डी एस ए है सारा, अगर आपका पहला राउंड दूसरा राउंड डी एस ए पे होगा, उसके बाद फिर आपको ट्रेनिंग वगैरह मिलेगी। सेम ट्रेनिंग वाला प्रोसेस सर्विस बेस्ड कंपनी में भी होता है। अब सर्विस बेस में अगर आपके प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स ठीक ठाक हैं, आप समझ लेते हो, आप डेवलपमेंट में अच्छे हो, तो काम चल जाता है, ठीक है। बट मैं जेनरिक बात कर रहा हूँ मल्टीनेशनल कंपनी की, तो वहाँ पे क्या है कि इन्वायरमेंट सेम रहता है, फिर चाहे प्रोडक्ट बेस हो या सर्विस बेस हो, बने बनाए मार्केट में प्लेयर हैं। तो नाइन टू फाइव की जॉब है। अब जैसे यहाँ पे है आपका startup में, यहाँ पे नाइन टू फाइव वाला कुछ गारंटी नहीं है भाई, डिपेंड करता है, ठीक है। और अगर बहुत ही इनिशियल स्टेज पे है वो startup, तो आपको अच्छा से रगड़ा जाएगा और फिर वहाँ आपकी जो ग्रूमिंग होगी वो अलग लेवल पे होगी, ठीक है। तो स्किल्स वाइज अब मेरा ऐसा मानना है, अगर मैं कंक्लूड करूँ इस पॉइंट को, अगर आपका Experience स्टार्टिंग टाइम में हो, एक दो साल का Experience है, मेरे हिसाब से आपको रिस्क लेना चाहिए। आप जाओ अच्छे, ये चीज़ ध्यान रखना, किसी भी startup में अगर आपको डिसाइड करना हो कि मुझे जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, सैलरी अगर अच्छी मिल रही है, वेल फंडेड है startup, तो ये रिस्क ले सकते हो। सैलरी अगर वेल फंडेड होगा तो आपको सैलरी अच्छी मिलेगी और उसको तीन चार साल हो गए हो मार्केट के अंदर। बाकी टेक्नोलॉजी तो आप बेफिक्र रहो, जब आप जाओगे तो आप मोंगो डीबी से लेके आर डी बी में हर किसी चीज़ पे काम ना कुछ ना कुछ कर ही रहे होगे। उसके बाद एक दो साल काम करके फिर आप चाहे सर्विस बेस में जाओ या प्रोडक्ट बेस में जाओ। अगर आपको प्रोडक्ट बेस में जाना है तो आपको तैयारी करनी पड़ेगी। आप फिर चाहे कितना अच्छा डेवलपमेंट का काम करके आए हो, नहीं, माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, इनके लिए आपको अलग से बैठ के तैयारी करनी पड़ेगी, आपको क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे। मैंने बहुत सारे केसेस ऐसे देखे, इंक्लूडिंग आप मुझे भी ले लो, मैं जो कंपनी में काम करता हूँ वो मेरे को माइक्रोसॉफ्ट का इंटरव्यू नहीं निकाल पाऊंगा मैं, मुझे उसके लिए बैठना पड़ेगा, तैयारी करनी पड़ेगी, समझ रहे हो? ठीक है, मेच्योरिटी टाइम के हिसाब से आ जाती है, but this is very important. तो आपको फिर तैयारी करनी पड़ेगी और आप क्रैक करोगे, आप जाओगे वहाँ पे, ठीक है। फिर आप कहोगे यार यहाँ तो मुझे इतना अच्छा पैकेज मिल रहा है। कई लोग ये भी देखते हैं। अब पैकेज की अगर बात कर रहे हो तो मैं कर ही लेता हूँ सैलरी कंपनसेशन। देखो यार, सैलरी मेरे हिसाब से अभी अगर अच्छा startup है और वेल फंडेड है, आपको अच्छा पे कर रहा है, बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी से अच्छा पे कर रहा है, तो आप कंसीडर कर सकते हो। तीन चार साल हो चुके हो तभी ज्वाइन करना। बाकी ये जो बने बनाए startup हैं, पेटीएम, ओला, ऊबर, इनमें अगर अपॉर्चुनिटी मिलती है तो सोने पे सुहागा, ठीक है, क्योंकि नाम तो है ही है इनका। बाकी फिर आप जाओगे तो कल्चर वाइज आपको अच्छा सीखने को मिलेगा, मतलब कल्चर तो जो भी है वहाँ पे वर्किंग इन्वायरमेंट है वो ठीक है, स्किल्स वाइज आपको बहुत आपकी ग्रूमिंग होगी। तो ऐसे आपको वेल नोन startup में काम करने का मौका मिल रहा है तो बहुत बढ़िया है। एंड अगर कोई ऐसा startup है जो इतना नोन नहीं है बट वेल फंडेड है और स्किल्स तो आपको मिल ही जाएंगे, तो आप उस हिसाब से सोच सकते हो। अब जैसे सर्विस बेस्ड कंपनीज है, जो एम एन सीज़ की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पे क्या होता है कि आप वो उनका एक स्लैब बना हुआ है कि आपको 4.5, 4.2 का आपको ऑफर करेंगे, 6 का ऑफर करेंगे, 7 का ऑफर करेंगे, ये फिक्स है उनका। प्रोडक्ट बेस है, माइक्रोसॉफ्ट में 45 लाख का सीटीसी है या 43 लाख का सीटीसी है, जिसमें 13 14 फिक्स रहता है, 5 लाख का बोनस रहता है, 20 लाख के स्टॉक रहते हैं। तो आजकल चाहे startup हो या बड़ी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी आपको स्टॉक दे देती हैं। कल को अगर वो startup चल पड़ा तो आप कंपनी की ग्रोथ होगी तो आपकी ग्रोथ भी हो जाएगी। इस बहाने कंपनीज के पास एक एडवांटेज रहता है कि एक बंदा 3-4 साल 5 साल रुक जाएगा एक कंपनी के अंदर, ठीक है, क्योंकि दोबारा से रिसोर्स बनाना बहुत मुश्किल है, तो कंपनी स्टॉक दे देती है। पर सर्विस बेस में आपको स्टॉक वगैरह कुछ नहीं मिलता, आपको प्रॉपर सीटीसी मिलता है 10 लाख का 12 लाख का, जिसमें अगर वेरिएबल होगा तो होगा, वरना कोई वेरिएबल नहीं होगा, सब कुछ फिक्स होगा। कुछ कुछ कंपनीज ऐसे करती हैं, ठीक है। तो आपको ये चीज़ देखनी है कि अगर मैं startup ज्वाइन कर रहा हूँ तो वो मार्केट में 3-4 साल पुराना है, ठीक है, वेल फंडेड है और मुझे सैलरी अच्छी दे रहा है, और क्या चाहिए यार, नाम मिल जाएगा। फिर तुम माइक्रोसॉफ्ट में भी जा रहे हो, गूगल में जा रहे हो, करोगे तो एक रूम में ही काम ना, ठीक है, ब्रांड जुड़ेगा तो अच्छी बात है, लिंक्डइन में तुम्हारे फॉलोअर्स बहुत जल्दी बढ़ जाएंगे। <laughs> But at the same time अगर आप एक startup में जा रहे हो, वहाँ पे सीखने को मिल रहा है मेरे हिसाब से, तो माइक्रोसॉफ्ट में ठीक है यार, 2 साल 3 साल बाद भी चला जाऊंगा, कोई बात नहीं, ठीक है, तैयारी करके। फिर वो स्टेज तो तुम्हारी इनिशियल भी है और तुम फिर 3 साल चाहे startup में काम कर भी चुकी हो। इन कंपनीज में जाने के लिए यार DSA is mandatory, not CP. I am not talking about CP, I am talking about DSA. तो वैसे क्वेश्चंस गीक्स और गीक्स से आर्काइव निकालो, तैयारी करो, है ना, 3-4 महीने लगाओ अच्छे से और फिर इंटरव्यू दो, ठीक है ना। तो सैलरी वाइज आपको कुछ startup जो होंगे बहुत अच्छा पैसा भी दे रहे होते हैं, जो बहुत वेल फंडेड रहते हैं और आपसे आपको वहाँ से पैसा मिल जाता है, तो आप मेरे हिसाब से जा सकते हो यार। अगर इनिशियल टाइम पे अगर तुम्हारा Experience 5-6 साल का फिर मत जाओ, मतलब ऐसा मैं समझता हूँ, क्योंकि यार आपकी एज हमेशा सेम नहीं रहेगी, आगे फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, सौ चीज़ें हैं, तो हर इंसान अपना अपना देख के चलता है। तभी मैं कह रहा हूँ ये टॉपिक मैं जो बातें बता रहा हूँ ये जेनरिक बता रहा हूँ, कुछ लोगों को ये बातें बहुत अच्छे से समझ आ रही होंगी, कुछ शायद मेरी बात से एग्री ना कर रहे हों, क्योंकि एज फैक्टर भी रहता है, तो थॉट्स अलग अलग रहते हैं हर इंसान के। मैं कोशिश कर रहा हूँ इस इन टॉपिक्स में मैं बात जरूर कर रहा हूँ, बट जेनरिक बात करूँ जिसके बेस पे आप सोच पाओ। अ, अब जैसे बड़ी एम एन सीज़ हैं, वेल प्रोसेस हैं, हर चीज़ प्रोसेस के हिसाब से है। Startup में आपको इतना प्रोसेस वगैरह नहीं दिखेगा और अ, बस ठीक है, डेवलपमेंट हो रहा है, कोड डेवलपमेंट हो रहा है और प्रोसेस बनाए जा रहे हैं वहाँ पे, कल के लिए सोचा जा रहा है। यहाँ पे जो बड़ी कंपनीज हैं यहाँ पे सब कुछ सोच लिया है, प्री प्लान्ड है, एक चीज़ हो रही है, लोग कंफर्ट में जा रहे हैं, फिर लोग स्विच मार रहे हैं, कईयों को पैसा मिल रहा है, ठीक है। ये चीज़ें कभी ख़त्म नहीं होंगी, ये एंडलेस हैं, ये चलता रहेगा हमेशा, ठीक है। So salary compensation I think आप थोड़ा रिलेट कर पा रहे होगे कैसे आप डिसाइड करें, ठीक है। और ऐसा भी आपको सिचुएशन आ सकता है कि आपको एक startup ज़्यादा दे रहा हो और MNC कम दे रही हो, उस केस में फिर आप देख लो, अगर Experience तुम्हारा कम है और तो तुम रिस्क ले लो यार, मेरे हिसाब से सीखने के लिए जाओ। एक बार स्किल हाथ में आ गया ना, वो कॉन्फिडेंस आ गया, भाई तुम्हें मार्केट से कोई निकाल नहीं सकता, मैं तुम्हें बता रहा हूँ ये।
सारी बात स्किल्स की है, सारा खेल ही स्किल्स का है, ठीक है। अब जो नेक्स्ट बात आती है लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़। देखो लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ आपको startup में तो यार नो डाउट मिलेगी मिलेगी, ठीक है, अच्छे से रगड़ा जाएगा, घिसा जाएगा तुम्हें। एंड बट आप बड़ी कंपनी में जाते हो, प्रोडक्ट बेस में जाओगे तो आप एक प्रोडक्ट पे काम कर रहे होगे, आराम है, थोड़ा सा आराम है, मैं कह सकता हूँ, ये पूरे कॉन्फिडेंटली कह सकता हूँ, आराम आपको मिलता है पूरा, और uh, आपको प्रॉपर टाइम मिलेगा चीज़ समझने का, हर चीज़, ठीक है। प्रेशर रहेगा बट डिपेंड करता है किस तरीके का प्रोजेक्ट है, कितने लोग काम कर रहे हैं। ये जो job security, work life balance, ठीक है, लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़, ये सब चीज़ें ना डिपेंड करती है प्रोजेक्ट कैसा है, क्या उसकी एक्सपेक्टेशन है, कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है। अब जैसे आप माइक्रोसॉफ्ट में जाओगे तो उनके खुद के टूल भी हैं, ठीक है, उस पर आपको काम करने का मौका मिलेगा, लेटेस्ट मिलेगा, ठीक है। एट द सेम टाइम आप टीसीएस में जा रहे हो तो वहाँ पे आपको सपोर्ट प्रोजेक्ट मिल सकता है, सपोर्ट डेवलपमेंट मिक्स मिल सकता है, ऑनसेट अपॉर्चुनिटी आपको बहुत ज़्यादा मिलेगी सर्विस बेस्ड कंपनी के अंदर। टीसीएस, इवन मेरी जो पुरानी एक्स कंपनी है कोफोर्ज, विप्रो, इन्फोसिस, यहाँ बहुत ऑन साइट मिलता है। startup में आपको इतना ऑन साइट नहीं मिलेगा, प्रोडक्ट बेस में भी इतना ऑन साइट नहीं मिलेगा, बट सर्विस बेस में आपको ऑन साइट ज़्यादा मिलता है, तो ये एडवांटेज है। तो प्लस माइनस तो हर जगह है, है ना, उस हिसाब से आपको एडजस्ट, कोई भी कहीं भी जगह आपको कंप्लीट नहीं मिलेगा कि आपके हिसाब से सब कुछ हो, मिल भी सकता है बट नहीं भी मिल सकता, नहीं मिलने वाले केसेस ज़्यादा हैं, ठीक है। सो लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ दोनों जगह हैं, और uh, मैं तो हमेशा कहता हूँ जब तक लर्निंग हो रही है, आपको समझ आ रहा है, आप सेटिस्फाई हो। कई लोगों को ना इतना ज़्यादा नहीं चाहिए कि बस मेंटल पीस चाहिए, उतना आ रहा है ठीक है, सेटिस्फाई हूँ मैं, ठीक है, बट नहीं यार मुझे और इंटरेस्टिंग करना है लाइफ में, कुछ और फोड़ना है, ऐसी कुछ अगर आप में आ गए तो यार सिंपल सा फंडा है, अगर आपको समझ आ रहा है उस कंपनी में आपके लिए ठीक है, लर्निंग हो रही है तो ठीक है करो यार, नहीं हो रही है तो फिर चेंज करो, ठीक है ना। लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ मैं यहाँ पे थोड़ा न्यूट्रल रहूँगा, डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी और कैसा आपको प्रोजेक्ट मिल रहा है। बट अगर लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, आपको पता है, ये भी डिसाइड करना है आपको कि यहाँ पे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी मिल रही है आने वाले टाइम में, ठीक है चल जाएगा, नहीं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी नहीं मिल रही है फिर नहीं जाना तुम्हें startup, ठीक है। फिर अगर MNC में नहीं मिल रही है और startup में मिल रहा है तो startup में जाओ, ठीक है जी। नेक्स्ट है जी ग्रोथ एंड विजिबिलिटी। अब देखो ग्रोथ तो है यार, जैसे मैं तुम्हें दिखाऊं, मैं अभी 2018 की बात है, मुझे यंग अचीवर मिला था जब मैंने ज्वाइन किया था कोफोर्ज। तो काम को आपके अप्रिशिएट किया जाता है, है ना, ऐसा नहीं है। और ऐसे ही startup में भी है, आपको आप अच्छा काम करोगे तो आपको अवार्ड मिलेंगे जी, आपको आपकी तालियां बजेंगी आपके लिए। और at the same time visibility आपको खुद बनानी पड़ती है। मैंने जितना सीखा है, हम जब एक ग्रुप में काम करते हैं तो हर किसी को प्रूव करना है, ठीक है। तो विजिबिलिटी अपने आप को खुद बोलना, आपको पता होना चाहिए आपको कहाँ बोलना है कहाँ नहीं बोलना है, कितना ज़रूरी है, ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। थोड़ा स्मार्ट है ना, काम मैंने किया तो मेरा ही क्रेडिट जाए, किसी और का ना जाए। लोग नहीं बोल पाते, मैं भी नहीं बोल पाता था। फिर मैंने धीरे धीरे थोड़ा सा अपना डर निकाला, मैंने कहा ऐसी की तैसी यार, काम किया तो करा है, बिंदास, फेयरलेस। <laughs> ज़्यादा तो क्या होगा, निकाल देंगे, कोई बात नहीं, चले जाएंगे कहीं और, बट एक सेल्फ रिस्पेक्ट लेके चलेंगे।
सेल्फ रिस्पेक्ट जब तक है एकदम ठोक के काम करो, ठीक है। तो ग्रोथ एंड विजिबिलिटी आपको मिलती है कंपनी के अंदर, फिर startup हो या मेरे हिसाब से आ, मेरे हिसाब से क्या प्रोडक्ट बेस हो या सर्विस बेस्ड कंपनी हो, आपको आ, जैसे यहाँ पे क्या होता है ना, जैसे S D one, S D two roles define है, जैसे software engineer, senior software engineer, तो Experience के अकॉर्डिंग आपके रोल चेंज होते रहते हैं, आपको ग्रोथ मिलता रहता है, ठीक है। विजिबिलिटी किसी के हाथ में नहीं है, आपके खुद के हाथ में है, ठीक है जी। अब जो नेक्स्ट पॉइंट है काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जॉब सिक्योरिटी को लेके और वर्क लाइफ बैलेंस। देखो जॉब सिक्योरिटी आपको नो डाउट एमएनसीज में ज़्यादा मिलेंगी, क्योंकि वो कंपनी सालों साल से चल रही हैं, हज़ारों में बंदे काम कर रहे हैं। एक बंदे का पैकेज 20 लाख का है, 25 लाख का है, तो बहुत आपको बंदे वहाँ मिल जाएंगे, तो सबको नहीं निकालेंगे। बट startup में अगर आप हो, startup अगर लॉस में जा रहा है, स्ट्रगल कर रहा है startup, तो आपको निकाल सकते हैं। तो ये रिस्क आपको लेके चलना पड़ेगा startup में। बट अगर 3-4 साल startup में हो गए हैं, पैकेज आपका ठीक है, आपको लगता है बढ़िया चल रहा है, आपने पूरा जानकारी कर ली है, लिंक्डइन पे बात कर ली है, देख लिया है, तो आप जा सकते हो startup. आपने कौन सा पूरी उम्र वहाँ काम करना है। अब जैसे मैं पुरानी कंपनी में था, <laughs> फैमिली का एक माइंडसेट था, ठीक है, थोड़ा कि भाई एक उनके हिसाब से भाई ये तो अब ठीक है कंपनी में चला गया, लंबा यहाँ पे अपना काम करे, लाइफ सेट है। नहीं यार, जैसे जैसे अब आप हो, आपको पता है, आप लोगों को देखते हो, है ना, यार नहीं मुझे भी कुछ करना है, मुझे भी कुछ अलग करना है, तो आप कहते हो नहीं मुझे चेंज करना चाहिए। तो हर टाइम सेम नहीं रहता है, ठीक है। तो जॉब सिक्योरिटी मैं तो कहता हूँ MNC में भी नहीं है, है ना, ठीक है बंदे काम कर रहे हैं, सब कुछ ठीक है, काम अब आप काम ही नहीं करोगे ढंग से तो यार आपको निकालेंगे ना, फिर चाहे MNC हो या startup हो। आप काम अच्छा करो, अपने आप, अपने आप से ऑनेस्ट रहो, मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है, फिर चाहे startup हो या फिर MNC हो। बट हाँ, अगर मैं वैसे कंपैरिजन करूँ startup को MNC से, तो MNC ज़्यादा सिक्योर है security wise. Work life balance भाई, फिर तुम चाहे MNC ज्वाइन करो या startup ज्वाइन करो, सब चीज़ें डिपेंड करती हैं प्रोजेक्ट के ऊपर मैं किस पे काम कर रहा हूँ। डेडलाइन बहुत ज़्यादा टाइट है, मेरा एफर्ट ज़्यादा जाएगा, ज़्यादा घंटे जाएंगे। मैंने खुद काम किया है, सर्विस बेस्ड कंपनी मैंने काम किया है, हमारा एक डेवलपमेंट था, एक साल का प्रोजेक्ट था, अब बारह बारह तेरह तेरह घंटे काम करते थे हम, क्योंकि रिक्वायरमेंट ऐसी थी। दो तीन महीने रहा, फिर हम प्रोजेक्ट को स्टेबल कर दिया हमने, फिर कोई दिक्कत नहीं हुई। तो सेम फॉर startup, बट हाँ startup में थोड़ा एफर्ट ज़्यादा जाता है, क्योंकि आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो थोड़ा ज़्यादा रहती है। अब यहाँ पे प्रॉपर टीम काम कर रही है, MNC में आपको छुट्टी चाहिए तो आपको आराम से मिल जाएगी, चार बंदे हैं बैकअप में काम करने वाले। यहाँ ऐसा नहीं होगा, छुट्टी में थोड़ा सा कलेश मचेगा startup में। तो ये सब चीज़ें रहती हैं। तो ये आपको जितनी मैं बातें बता रहा हूँ, ये आपको एक डिसीजन लेने में हेल्प करेंगी, है ना, कि भाई ये MNC है, ये startup है, मेरा Experience अभी दो साल भी नहीं है, स्टार्ट कर रहा हूँ, पैसा अच्छा मिल रहा है और कंपनी वेल फंडेड है, स्टॉक भी मिल रहा है, सही है, पूरी फील लेता हूँ और क्या पता यहाँ से मैं इंस्पायर होके मैं अपना startup खोल लूँ। <laughs> सो दिस इज समथिंग, इसके बेस पे आपको डिसाइड करना है विद मोटिवेशन के साथ, समझ रहे हो? तो ये कुछ पॉइंट्स थे जिस स्किल्स के ऊपर बात करी मैंने, सैलरी के ऊपर बात करी, लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में बात करी, ग्रोथ एंड विजिबिलिटी के बारे में बात करी, जॉब सिक्योरिटी के बारे में बात करी। इसके बेस पे आप एक डिसाइड कर सकते हो कि आपको पैसा जहाँ कैसे मिल रहा है, अपॉर्चुनिटीज़ कहाँ मिल रही हैं। और आई थिंक ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्प करेगा। अगर हेल्प करेगा उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर चाहिए मुझे, मुझे नहीं पता। और इस पर थ्री थाउजेंड लाइक्स का मैंने एम रखा है, वो कंप्लीट हो जाने चाहिए बहुत जल्दी। एंड अगर मैंने कुछ मिस किया हो तो कमेंट में लिखना, आज़ादी है तुम्हें, भर के लिखना, मैं पढ़ूंगा और ट्राई करूंगा कि मैंने कुछ मिस किया तो मैं उस पर जरूर वीडियो बनाऊँ। बाकी गाइस ए डब्ल्यू एस समिट दो हज़ार बाईस आ चुका है, इसी मंथ है, सभी लोग आना, मैं भी आऊँगा। डेढ़ सौ प्लस सेशंस हैं और, अ, करते हैं जी, फिर वहाँ सीखते हैं कुछ, ठीक है, फ्री है, जरूर आना। And that's it for this video guys, मिलता हूँ आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। एंड टिल देन ध्यान रखिए अपना, और, uh, सब कुछ हो जाता है लाइफ में, ऐसा नहीं है परेशान नहीं होना है, थोड़ा आता है पेन तो कोई बात नहीं, समझो उस टाइम को और सब कुछ ठीक हो जाएगा। Thank you so much guys.